Hello everyone, welcome to my channel Indian beauty secrets. Friends, मैंने अपने चैनल पर तीन से चार हेना हेयर वीडियोस पहले भी शेयर किए हुए हैं, जो कि बहुत ही इफेक्टिव हैं grey hair को कवर करने के लिए। पर आज मैं आप सबसे एक और मेहंदी हेयर मास्क शेयर करने जा रही हूँ, जो कि ना ही आपके सफ़ेद बालों को काला करेगा, ये मास्क आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी बनाएगा। इस हेयर मास्क को आप महीने में एक बार यूज़ कीजिए और आपके बाल बहुत ही हेल्दी, थिक और शाइनी हो जाएंगे। ये हेयर मास्क आपके बालों को एक बहुत ही अच्छा सा डार्क ब्राउन ब्लैकिश कलर देगा और आपके हेयर फॉल को भी रोकेगा। ये आपके हेयर रूट्स को स्ट्रेंथन करके आपके बालों को बहुत ही सॉफ्ट, सिल्की, शाइनी और नेचुरली थिक बनाएगा। मुझे बहुत क्वेरीज आती हैं कि जो भी मैं हेना हेयर वीडियो शेयर करती हूँ उससे बाल लाल या ऑरेंज तो नहीं होंगे। तो आज के हेना मास्क से आपके बालों में एक बहुत ही अच्छा सा डार्किश ब्राउनिश, जो कि थोड़ा सा ब्लैक भी होगा, वैसा कलर आएगा। बहुत ज़्यादा जेट ब्लैक अगर आपको कलर चाहिए तो आपको इस हेयर मास्क को महीने में तीन से चार बार अप्लाई करना पड़ेगा, जिससे कि उसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाए। पर इससे लाल या ऑरेंज कलर बिल्कुल नहीं आएगा आपके बालों में। हम अपने हेयर को कलर करने के लिए जो केमिकल हेयर कलर्स आते हैं उसे यूज़ करते हैं, पर उनमें इतने ज़्यादा केमिकल्स होते हैं कि वो हमारे बालों को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देते हैं और हमारे बालों को बहुत ही ब्रिटल बना देते हैं और उससे हमारे हेयर फॉल भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो आप कोशिश कीजिए कि जब भी आप hair colour करें तो आप नेचुरल तरीके से ही अपने बालों को कलर करें। ये हेयर मास्क आपके बालों को बहुत ही अच्छा सा कलर देगा, साथ ही साथ ही आपके बालों को कंडीशन करेगा, आपके बालों को नरिश करेगा और आपके बालों की ग्रोथ में भी हेल्प करेगा। तो चलिए इस हेना हेयर मास्क को बनाना शुरू करते हैं। पर फ्रेंड्स, वीडियो शुरू होने से पहले आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। फ्रेंड्स, तो इस हेना hair pack को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा कोई भी मेहंदी पाउडर। मैं यहाँ गोदरेज नुपुर का मेहंदी पाउडर ले रही हूँ क्योंकि इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। आप किसी भी ब्रांड का मेहंदी पाउडर ले सकते हैं और आपको अपनी हेयर की लेंथ के अकॉर्डिंग मेहंदी पाउडर लेना है। मेरे बाल लंबे हैं इसलिए मैं आधा पैकेट यूज़ करूँगी। अगर आपके बाल उतने ही हैं तो आप आधा पैकेट यूज़ कीजिए, अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप उससे भी कम क्वान्टिटी यूज़ कीजिए। नेक्स्ट हमें चाहिए होगा वन टेबल स्पून शिकाकाई पाउडर। आप किसी भी ब्रांड का शिकाकाई पाउडर भी ले सकते हैं। उसके बाद हमें चाहिए होगा वन टेबल स्पून चाय की पत्ती। चाय की पत्ती का हम यूज़ करेंगे एक स्ट्रॉन्ग कंकॉक्शन बनाने के लिए जिसमें हम मेहंदी को घोलेंगे। नेक्स्ट हमें चाहिए होगा one tablespoon coffee powder. Coffee powder भी हम उसी कंकॉक्शन में ऐड करेंगे। नेक्स्ट हमें चाहिए होगा एक लेमन, वन टेबल स्पून योगर्ट यानी दही, वन टेबल स्पून किसी भी हेयर ऑयल का। मैं यहाँ जमैकन ब्लैक कैस्टर ऑयल ले रही हूँ, आप इसमें coconut oil, almond oil, olive oil कोई भी ऑयल ले सकते हैं। फिर हमें चाहिए होगा वन टेबल स्पून मेथी दाना, वन टेबल स्पून ड्राइड आंवला, वन टेबल स्पून अनियन सीड्स जिन्हें हम कलौंजी सीड्स भी कहते हैं। अब जो तीनों इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे, ड्राइड आंवला, कलौंजी और मेथी, आप उन सब में थोड़ा सा पानी डालकर इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को रात भर के लिए भीगने के लिए छोड़ दीजिए।
अब रात भर हो चुका है हमें अपने तीनों इंग्रेडिएंट्स को भिगाए हुए और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से भीग कर फूल चुके हैं। और आप देख सकते हैं आंवले का पानी भी कितना डार्क हो गया है, जो कि हमारी मेहंदी को एक बहुत अच्छा सा कलर देगा। अब आप एक मिक्सी का जार लीजिए और इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को उसमें डाल दीजिए। सबसे पहले आप आंवला, मेथी और कलौंजी को ऐड कर दीजिए उसमें और फिर इसका आप एक स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। अगर इसमें थोड़ा सा और पानी की ज़रूरत पड़े आपको इसका पेस्ट बनाने के लिए तो आप इसमें थोड़ा सा और पानी भी ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मेरा कितना फाइन पेस्ट बन गया है इन तीनों इंग्रेडिएंट्स का। तो चलिए हम इसे साइड में रखते हैं और अपना मेहंदी का पेस्ट बनाना शुरू करते हैं। तो मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और बता दूँ, अगर आपको अपने बालों को कलर देना है, मतलब आपके बाल ग्रे हैं और आपको उसको कवर करना है, तो आप एक आयरन पॉट का इस्तेमाल कीजिए अपने मेहंदी को भिगोने के लिए। लेकिन अगर आप इस hair pack को अपने बालों की ओवरऑल हेल्थ के लिए, कंडीशनिंग के लिए, सॉफ्टनेस के लिए यूज़ करना चाहते हैं, तो फिर आप इसे किसी भी ग्लास बोल या किसी भी प्लास्टिक बोल में भी मिक्स कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कलर देना है तो आपको ये आयरन का पॉट ज़रूर यूज़ करना होगा, तभी आपकी मेहंदी में बहुत अच्छा ब्लैकिश कलर आएगा। तो चलिए अब जो हमारा स्ट्रॉन्ग कंकॉक्शन है टी का और कॉफ़ी का, उससे बना लेते हैं। आप एक पैन लीजिए और उसमें डेढ़ ग्लास पानी को उबलने दीजिए। जैसे ही पानी उबलने लगे तो आप उसमें वन टेबल स्पून चाय की पत्ती और वन टेबल स्पून कॉफ़ी पाउडर डाल दीजिए और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। हमको कॉफ़ी और टी का बहुत स्ट्रॉन्ग कंकॉक्शन बनाना है जिसमें अपनी मेहंदी को हम सोक कर सकें। तो आप इसे अच्छे से तीन से चार मिनट के लिए हल्की आंच पर उबलने दीजिए, जिससे कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन बन जाए। बीच बीच में आप इसे हिलाते रहिए। आप देख सकते हैं हमारा कितना अच्छा चाय और कॉफ़ी का मिक्स बन गया है और उसका कलर भी कितना अच्छा आया है। अब आप गैस को ऑफ कर दीजिए और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। ठंडा होने के बाद मैंने इसे छान लिया है। तो चलिए अब हम अपना मेहंदी को सोक करना शुरू करते हैं। आपको अपनी हेयर की लेंथ के अकॉर्डिंग जितनी भी मेहंदी की क्वांटिटी चाहिए हो आप उसे आयरन पॉट में ऐड कीजिए। उसके बाद आप उसमें जो हमने मेथी, कलौंजी और आंवला का पेस्ट बनाया था उसे भी धीरे धीरे करके सारे पेस्ट को ऐड कर दीजिए। पेस्ट को ऐड करने के बाद आप उसमें दही ऐड कीजिए। दही के बाद आप उसमें हेयर ऑयल ऐड कीजिए। फिर आप इसमें वन टेबलस्पून शिकाकाई पाउडर ऐड कीजिए। शिकाकाई पाउडर के बाद आप इसमें around one tablespoon lemon juice add कीजिए। जो लेमन जूस होता है वो हमारी मेहंदी को एक बहुत अच्छा कलर देता है और ये बालों को कंडीशन भी करता है। अच्छे से नींबू को इसमें निचोड़ लीजिए। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मेहंदी में आप एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये भी सब अच्छे से मिक्स हो जाए आपकी मेहंदी में तो फिर आप धीरे धीरे कर कर जो हमारा टी का और कॉफ़ी का कंकॉक्शन है उसको इसमें ऐड कीजिए। याद रखिए कि आपको एक साथ सारा सोल्यूशन ऐड नहीं करना है। अगर आप सारा एक साथ सोल्यूशन ऐड कर देंगे तो आपकी मेहंदी कभी-कभी बहुत रनी हो जाती है और फिर हम उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। इसलिए आप धीरे-धीरे कर कर ही उसको ऐड कीजिए और धीरे कर कर इसे मेहंदी में मिला लीजिए। जितना भी हमने सोल्यूशन बनाया है ये इस मेहंदी के अकॉर्डिंग सफिशिएंट है। तो अगर आपके बाल छोटे हैं और आप कम मेहंदी ले रहे हैं तो आप लाइकवाइज ही पानी को उबालिए अपने मेहंदी को सोक करने के लिए। आप अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट्स को मेहंदी में मिक्स कर लीजिए और फिर जितना पानी बचा है उसको भी आप इस मेहंदी के पेस्ट में ऐड कर दीजिए।
अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि मेहंदी का पेस्ट बहुत थिक है और ये कैसे अप्लाई होगा हमारे बालों में, लेकिन जब हम इसे रात भर के लिए छोड़ देंगे और सुबह उठकर देखेंगे तो इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी हो जाएगी, बहुत फाइन हो जाएगी। और अगर ये थोड़ी सी भी थिक होगी तो हम सुबह उठकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे अपनी नीड के अकॉर्डिंग। अब हमारा मेहंदी का पेस्ट एकदम घुल के तैयार है, तो आप इसे ढक कर रात भर के लिए छोड़ दीजिए। आपको एटलीस्ट ट्वेल्व आवर्स तो इस मेहंदी के घोल को छोड़ना ही है, जिससे कि जो आयरन पॉट है अपना सारा ब्लैकनेस रिलीज कर दे और हमारी मेहंदी जब हम अपने बालों में लगाएं तो वो एकदम ब्लैक कलर दे। हमारी मेहंदी को हमें घोले हुए पूरे बारह घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि कढ़ाई के चारों तरफ कितना ब्लैकिश कलर आ गया है, जो कि आयरन पॉट की वजह से आया है। अब इसे अच्छे से मेहंदी में आप मिक्स कर लीजिए। ये ही काला रंग है जो हमारे बालों को एक बहुत अच्छा काला रंग देगा। अगर आप इसे किसी ग्लास बोल में मिक्स करेंगे तो आपको ये काला रंग नहीं मिलेगा, ये सिर्फ एक henna कंडीशनिंग hair pack की तरह काम करेगा। और अगर आपको अपने बालों को कलर करना है तो आयरन पॉट में भिगाना कंपलसरी है इस हेयर मास्क के लिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा डार्क कलर आ गया है हमारी मेहंदी में एज़ कंपेयर टू जो हमने कल मेहंदी घोली थी। आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी भी कितनी अच्छी हो गई है और इसमें कोई भी लम्स या कोई भी गांठें नहीं रह गई हैं। अब इस पॉइंट पे अगर आपको थोड़ा सा भी पानी को ऐड करना है अपनी मेहंदी की कंसिस्टेंसी को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करने के लिए, तो आप इस पॉइंट पे उसे ऐड कर लीजिए। मैंने यहाँ अराउंड थ्री फोर टेबल स्पून इसमें पानी ऐड किया ताकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिन हो जाए, जिससे कि मैं इसे अपने बालों में आसानी से लगा सकूँ। और अब अच्छे से इसको एक बार मैं लास्ट टाइम इसे मिक्स कर लेती हूँ। अब हमारा henna hair pack जो है वो कम्प्लीटली रेडी है। तो चलिए अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि आपको इसको अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले याद रखिए कि आप जब भी henna अप्लाई करें तो आप अपने क्लीन हेयर पे करिए। ऐसा नहीं कि आपने चार पाँच दिन पहले बाल धोए हैं और आप उन्हीं हेयर पे अप्लाई कर लीजिए। हमारे बालों पे नेचुरल ऑयल्स होते हैं, डर्ट इम्प्योरिटीज़ होती हैं, तो अगर हम ऐसे बालों पे henna लगाएंगे तो हमारा कलर इतना अच्छा नहीं आएगा और हमारे जो ये पूरा मेहंदी का हमने तामझाम किया है ये बिल्कुल वेस्ट हो जाएगा। तो आप अपने बालों को अच्छे से वॉश कर लीजिए शैम्पू से और फिर आप नेक्स्ट डे या फिर उसी दिन अपने बालों पर henna को अच्छे से अप्लाई कीजिए। इस henna hair pack को आप अपने रूट से लेकर अपने टिप्स तक अप्लाई कीजिए। अच्छे सारी हेयर लेंथ को कवर कर लीजिए, जहाँ भी आपको grey hair हैं उन्हें अच्छे से कवर कर लीजिए ताकि जो हमारा henna का कलर है उन पर अच्छे से चढ़ जाए। अप्लाई करने के बाद अपने बालों को बन में बांध लीजिए और जितनी मेहंदी लगी है अपने सारे बालों पर एक बार अच्छे से और कवर कर लीजिए। इस henna hair pack को आपको एटलीस्ट थ्री आवर अपने बालों में लगाकर छोड़ना है। अगर आप इसे थ्री आवर से कम लगाएंगे तो इतना अच्छा कलर नहीं आएगा, तो आप एटलीस्ट थ्री आवर इसे लगाकर छोड़िए ही। और फिर आपको सिर्फ प्लेन पानी से अपने बालों को धोना है। याद रखिए कि उस दिन आपको बिल्कुल भी शैम्पू नहीं करना। अगर आप उसी दिन शैम्पू कर देंगे तो जितना आपने इतनी मेहनत करके अपने बालों पे कलर चढ़ाया है वो उसी टाइम आपके बालों से निकल जाएगा और आपके बालों पर वो कलर बिल्कुल नहीं चढ़ेगा। तो अपने बालों को सिर्फ उस दिन आपको प्लेन वाटर से वॉश ऑफ करना है। और फिर रात को अपने बालों पर आप अच्छे से मस्टर्ड ऑयल की मसाज कीजिए, अपने बालों को कवर कर लीजिए, अपने स्कैल्प पर अप्लाई कीजिए, अपने हेयर लेंथ पे अप्लाई कीजिए।
अच्छे से अपने बालों को मसाज कीजिए और फिर तेल लगाकर रात भर के लिए छोड़ दीजिए। नेक्स्ट मॉर्निंग जब आप उठें तब आपको अपने बालों को शैम्पू से वॉश ऑफ करना है। इस बार शैम्पू जब आप करेंगे तो आपके बालों से रंग नहीं निकलेगा, क्योंकि जो हमने ऑयलिंग करी है अपने बालों में उससे हमारे जो हेयर का कलर है वो अंदर सील हो जाएगा और जो हमने अच्छे से अपने बालों को कलर किया है वो कलर बाहर नहीं निकलेगा। इस henna hair pack को आपको महीने में दो बार अप्लाई करना है if you want to colour your hair. अगर आपके बाल बहुत ग्रे हैं तो आप इसे महीने में दो बार अप्लाई कीजिए और जब आपके बालों पे ये कलर अच्छे से चढ़ जाए तो आप देखेंगे कि आपको इसको अप्लाई करने के लिए सिर्फ एक बार की ज़रूरत पड़ेगी महीने में। और अगर आप इस हेना हेयर मास्क को as a conditioning hair mask use कर रहे हैं तो आप फिर इसे महीने में एक बार ही अप्लाई कीजिए। आप एक बार भी अप्लाई करेंगे तो ये आपको अमेजिंग रिजल्ट्स देगा, आपके हेयर फॉल रोकेगा, आपके बालों को शाइन, आपके बालों की ग्रोथ तक को इंक्रीज करेगा। को अगर आपको इसकी कंडीशनिंग प्रॉपर्टीज़ और बढ़ानी है तो आप इस हेना हेयर मास्क में एक अंडा भी ऐड कर सकते हैं। अंडा हमारे बालों को कंडीशन करता है और हमारे बालों को बहुत ही सॉफ्ट एंड सिल्की बनाता है और ये एक प्रोटीन हेयर मास्क की तरह भी काम करेगा। तब मैं इस टाइम इसमें एग नहीं ऐड कर रही हूँ, पर जनरली मैं इसमें एग ऐड कर लेती हूँ ताकि हमारे बालों को एक्स्ट्रा शाइन भी दे सके। ये henna hair pack आपके बालों को एक बहुत ही darkish brown almost black colour देगा। अगर ये मास्क आपको ऑरेंजिश या रेडिश कलर देता है तो इसका मतलब ये है कि जो आप मैंने आपको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं आपने या तो वो ढंग से फॉलो नहीं किए हैं, या तो मैंने जो आपको इंग्रेडिएंट्स बताए हैं आपने उन्हें राइट क्वांटिटी में नहीं लिया है, इसलिए आपके मेहंदी का कलर रेड आ रहा है। अगर आप एग्जैक्टली वही इंग्रेडिएंट्स लेंगे, वही इंस्ट्रक्शंस फॉलो करेंगे तो ये henna hair pack आपके बालों को बहुत ही अच्छा डार्किश ब्लैक कलर देगी। तो फ्रेंड्स, इस हेना हेयर मास्क को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही फ़ायदेमंद वीडियोस के लिए। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.